Question number one, DECEMBER2020 में किस पुलिस स्टेशन को भारत के सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन के रूप में घोषित किया गया है? ऑप्शन ए एक W P S Surmangalam Tamil Nadu, option B Kharsang Arunachal Pradesh, option C Nongpok Sekmai Manipur, option D Jhilmil Chhattisgarh. और सही जवाब है ऑप्शन सी नोंगपोक सेकमई मणिपुर। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल करंट अफेयर्स टुडे में आपका स्वागत है। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक बटन पर क्लिक करें और शेयर करें और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स 2021 सातवां भाग। Question number two, Mahindra and Mahindra financial services के अध्यक्ष कौन हैं? Option A R S Sharma, option B Anish Shah, option C Neetu Lal, option D Ajay Malhotra. और सही जवाब है option B Anish Shah. Question number three, Maharashtra सरकार द्वारा दिया गया गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का नया नाम क्या है? ऑप्शन ए बाला साहेब ठाकरे अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर, ऑप्शन बी ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर, ऑप्शन सी बाला साहेब गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर, ऑप्शन डी बाला साहेब ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर। और सही जवाब है ऑप्शन डी बाला साहेब ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर। क्वेश्चन नंबर फोर, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ के महानिदेशक डीजी कौन हैं? Option A Mike Moore, option B Ngozi Okonjo Iweala, option C Arthur Dunkel, option D Oliver Long. और सही जवाब है option B Ngozi Okonjo Iweala.
Question number five, fit India movement का एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? Option A Vineet Agarwal, option two Kuldeep Handu, option C Virat Kohli, option D Anil Soni. और सही जवाब है option B Kuldeep Handu. Question number six, उन्नीस वर्षीय छात्र का नाम क्या है जो राष्ट्रीय बालिका दिवस पर एक दिन के लिए उत्तराखंड का मुख्यमंत्री बनी? Option A R S Sharma, option B Anish Shah, option C Neetu Lal, option D Srishti Goswami. और सही जवाब है option D Srishti Goswami. Question number seven, केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई का अंतरिम निदेशक कौन है? Option A R S Sharma, option B Anish Shah, option C Neetu Lal, option D Praveen Sinha. और सही जवाब है option D Praveen Sinha. Question number eight, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? Option A Vineet Agarwal, option B Kuldeep Handu, option C Virat Kohli, option D Anil Soni. और सही जवाब है option D Anil Soni. Question number nine, Gujarat सरकार ने किस फल को कमलम नाम दिया है? ऑप्शन ए कीवी फल, ऑप्शन बी ड्रैगन फल, ऑप्शन सी केला, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। और सही जवाब है ऑप्शन बी ड्रैगन फल। क्वेश्चन नंबर टेन, मणिपुर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? Option A P Venkat Sanjay Kumar, option B Geetanjali Rao, option C Bhavya Lal, option D Manish Kumar. और सही जवाब है option A P Venkat Sanjay Kumar.
Question number 11, Associated Chambers of Commerce and Industries of India ASSOCHAM के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? Option A Vineet Agarwal, option B Kuldeep Handu, option C Virat Kohli, option D Anil Soni. और सही जवाब है option A Vineet Agarwal. Question number 12, कौन सा राज्य एक्सप्रेसवे पर दो हवाई पट्टी वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? Option A Chhattisgarh, option B Tripura, option C Nagaland, option D Uttar Pradesh. और सही जवाब है option D Uttar Pradesh. Question number 13, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के महानिदेशक कौन हैं? Option A doctor Ajay Mathur, option B R S Sharma, option C Ajay Singh, option D Manoj Kumar. और सही जवाब है option A doctor Ajay Mathur. Question number 14, एशियाई विकास बैंक एडीबी ने शहरी क्षेत्रों और पर्यटन के विकास के लिए किस राज्य को 2100 करोड़ रुपए ऋण प्रदान करने की घोषणा की है? Option A Chhattisgarh, option B Tripura, option C Nagaland, option D Mizoram. और सही जवाब है option B Tripura. Question number 15, Steel Authority of India Limited SAIL के अध्यक्ष कौन हैं? Option A doctor Ajay Mathur, option B R S Sharma, option C Ajay Singh, option D Soma Mondal. और सही जवाब है option D Soma Mondal.
तो दोस्तों, ये है आज का वीडियो हमारे करंट अफेयर्स टुडे चैनल का। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल के नए वीडियोस का अपडेट चाहते हैं तो कृपया घंटी बटन पर क्लिक करें और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।